दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gyan ki Bat पर। इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि अगर आप sapne me chawal sabji खाते हुए देखते हैं, यानी कि सपने में अगर आप bhat sabji खाते हुए देखते हैं या फिर bhat sabji को देखते हैं तो ये कैसा सपना होता है। इसकी तीन अवस्थाएं होती हैं, जिसमें आप bhat sabji आप देखते हैं या bhat sabji को खाते हुए देखते हैं या bhat sabji किसी और को खाते हुए देखते हैं, और एक और सपना हो जाता है इसका मतलब इससे रिलेटेड जिस sapne mein bhat sabji या chawal sabji बना रहे हैं। तो इस तीन चार प्रकार के जो अलग अलग सपने हैं bhat sabji से रिलेटेड, उसके बारे में हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। देखिए, bhat sabji को एक अपूर्ण आहार माना गया है और इसे स्वप्न शास्त्र के हिसाब से भी एक अपूर्ण आहार माना गया है। सपने में अगर आप bhat sabji खाते हुए देखते हैं तो ये सपना संकेत करता है कि आपके मन में एक अधूरापन रहेगा, एक ऐसी इच्छा रहेगी जो इच्छा आपके मन में थी कि वो पूर्ण हो जाए, लेकिन उस इच्छा से रिलेटेड जो कार्य होंगे वो आपके पूर्ण नहीं होंगे। किसी चीज़ को पूरा करने की इच्छा आपके मन में होगी तो वो कार्य आपके होंगे, लेकिन वो उस लेवल से नहीं होंगे जिससे आपको सेटिस्फेक्शन मिल सके। वो कोई भी काम जो होगा आपका वो सही तरीके से पूरा नहीं होगा। पूरा तो होगा लेकिन उससे आपको सेटिस्फेक्शन या खुशी नहीं मिलेगी। सपने में अगर आप bhat sabji को देखते हैं या फिर बनाते हैं या फिर आप खुद स्वयं बना रहे हैं कि कोई और बना रहा है या फिर bhat sabji को परोसा हुआ देखते हैं, तो ये सपना स्वप्न शास्त्र के हिसाब से संकेत करता है कि कुछ कम मात्रा में आपको कहीं से धन का लाभ हो सकता है या फिर कम मात्रा में धन की नुकसान हो सकती है। ये दोनों आ, मतलब इसके हो सकते हैं। जिसमें आप bhat sabji को परोसा हुआ देखते हैं तो इसका मतलब होता है कम मात्रा में धन का लाभ आपको कहीं से हो सकता है या फिर किसी वस्तु की खरीदारी करेंगे जिसमें कम मात्रा में धन का हानि हो सकता है। सपने में अगर आप देखते हैं किसी और को bhat sabji खाते हुए देखते हैं तो ये सपना संकेत करता है कि आपके जो कोई शत्रु थे, चाहे वो किसी भी क्षेत्र में हो सकते हैं, आपके कार्य क्षेत्र में हो सकते हैं, आपके सोसाइटी में हो सकते हैं, जो कि आपका भला आपका बुरा चाहते थे, आपका भला बिल्कुल भी नहीं चाहते थे, तो वो जो शत्रु है आपका, उस शत्रु से आप वो आप ऐसा महसूस करेंगे आप उस शत्रु पे प्रबल होंगे और वो शत्रु कहीं ना कहीं आपके सामने कमज़ोर होगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा हो। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें।